हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel explain only for you में। तो आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाने वाले हैं कि kg ka hisab kaise करना है, ठीक है। बहुत से ऐसे छात्र हैं या बहुत से ऐसे लोग हैं जो kg ka hisab करने नहीं जानते हैं, और वैसे लोग जब दुकान पे जाते हैं तो उनको दुकानदार वाला ठग लेता है, ठीक है। तो आप लोगों को ये वीडियो देखने के बाद आपको कभी भी दुकानदार वाला ठग नहीं सकता, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है एक kg चावल का मूल्य साठ रुपया है तो दो सौ ग्राम चावल का मूल्य ज्ञात कीजिए। मतलब दो सौ ग्राम चावल का मूल्य ज्ञात करना है। तो देखिए दो सौ ग्राम चावल का मूल्य ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले सौ ग्राम चावल का मूल्य जानेंगे कि आखिर सौ ग्राम का मूल्य कितना है, तभी हम दो सौ ग्राम चावल का मूल्य निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको देखना है कि आखिर एक kg चावल का मूल्य कितना है, तो साठ रुपया है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक kg देना है और एक kg के बराबर साठ रुपया लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर साठ रुपया हम लिख देंगे। अब देखिए ये क्या है, तो एक kg चावल का मूल्य कितना है, तो साठ रुपया है। अब देखिए एक kg में कितना ग्राम होता है, तो एक kg में एक हज़ार ग्राम होता है। तो हम यहाँ पर एक हज़ार ग्राम लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए बराबर का चिन्ह देना है। बराबर का चिन्ह देने से पहले आपको यहाँ पर साठ रुपया देना अनिवार्य है। मतलब एक हज़ार बराबर आपको क्या लिखना है, साठ रुपया। तो देखिए हमको क्या करना है, सौ ग्राम चावल का मूल्य पता करना है। तो सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, तो देखिए सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको एक हज़ार ग्राम में दस से क्या करना होगा, तो भाग लगाना होगा, ठीक है। जब इधर भी हम दस से भाग दिए हैं एक हज़ार में, तो इधर भी आपको क्या करना होगा, साठ रुपया में दस से भाग लगाना होगा, ठीक है। ये दोनों बराबर प्रक्रिया चलती मतलब चलनी चाहिए। इधर भी दस से भाग लगाए हैं तो इधर भी दस से भाग लगाना होगा, ठीक है, तभी सही आएगा आंसर। तो देखिए यहाँ से जीरो से जीरो कट जाएगा और यहाँ से जीरो से जीरो कट जाएगा। तो यहाँ से हमको पता चल गया कि सौ ग्राम चावल का मूल्य कितना है, तो सौ ग्राम चावल का मूल्य छः रुपया है। तो यहाँ पर आपको छः रुपया लिख देना है। अब देखिए प्रश्न में पूछ रहा था कि दो सौ ग्राम चावल का मूल्य क्या होगा। तो जब हमको मालूम हो चुका है कि सौ ग्राम चावल का मूल्य छः रुपया है, तो दो सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, तो दो से और एक मतलब सौ ग्राम में क्या करना होगा, तो गुणा करना होगा, ठीक है। जब दो से सौ ग्राम में गुणा किए हैं तो इधर भी क्या करना होगा, दो से।
और छः रुपया में गुणा करना होगा, ठीक है। तो देखिए जब दो से सौ ग्राम में गुणा कीजिएगा तो कितना होगा, तो दो सौ ग्राम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जब दो से छः में गुणा कीजिएगा तो छः दूना क्या हो जाएगा, तो बारह हो जाएगा। तो ये बारह रुपया हो जाएगा, दो सौ ग्राम चावल का मूल्य बारह रुपया निकल कर आ जाएगा। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह आप आसान तरीके से kg के सवालों को हल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ऐसा ही प्रश्न एक और हम हल करते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो चलिए दोस्तों एक ऐसा ही प्रश्न मतलब वैसा ही प्रश्न एक और हम यहाँ पर लिए हैं ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ सके, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न में दे रखा है एक kg चावल का मूल्य सत्तर रुपया है तो दो kg तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य निकाले, ठीक है। मतलब दो kg तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालना है कि आखिर दो kg तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य कितना होगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ आपको देखना है कि एक kg चावल का मूल्य कितना है, तो सत्तर रुपया है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर लिख देना है एक kg बराबर कितना, तो एक kg बराबर सत्तर रुपया, मतलब सत्तर यहाँ पर लिख देना है। एक kg चावल का मूल्य कितना है, तो सत्तर रुपया। तो अब देखिए जब हमको मालूम हो चुका है कि एक kg चावल का मूल्य सत्तर रुपया है तो दो kg चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, तो दो kg चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको दो से और एक kg में गुणा करना होगा, ठीक है। जब दो से एक kg में इधर भी गुणा किए हैं तो इधर भी क्या करना होगा, दो से और सत्तर में क्या करना होगा, तो गुणा करना होगा, ठीक है। तो देखिए दो से एक kg में गुणा कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, तो दो kg हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए बराबर का चिन्ह देना है। अब दो से सत्तर में गुणा कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, तो एक सौ चालीस हो जाएगा। तो ये एक सौ चालीस दो kg चावल का मूल्य है, एक सौ चालीस रुपया। अब देखिए हमको तो मालूम हो चुका है कि दो kg चावल का मूल्य एक सौ चालीस रुपया है। तो अब प्रश्न में दे रखा है कि आखिर तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य क्या होगा। तो देखिए तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको सबसे पहले सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालना होगा, ठीक है। तो अभी हम तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य निकाल सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले यहाँ पर सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालेंगे। तो देखिए एक kg चावल का मूल्य कितना था, तो एक kg चावल का मूल्य सत्तर रुपया था। तो एक kg के बराबर हम यहाँ पर सत्तर लिख सकते हैं, तो हाँ लिख सकते हैं। अब देखिए एक kg में कितना ग्राम होता है, तो एक kg में एक हज़ार ग्राम होता है। तो हम यहाँ पर एक हज़ार ग्राम लिख देंगे, ठीक है।
एक हज़ार ग्राम लिखने के बाद आपको यहाँ पर बराबर में सत्तर लिख देना है। अब देखिए सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको एक हज़ार ग्राम में दस से क्या करना होगा, भाग लगाना होगा। जब एक हज़ार ग्राम में दस से भाग लगाए हैं तो इधर भी सत्तर में आपको दस से भाग लगाना होगा। तो देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। तो यहाँ से सौ ग्राम चावल का मूल्य निकल कर कितना आया, तो सौ ग्राम चावल का मूल्य निकल कर सात रुपया आया। ठीक है, अब देखिए प्रश्न में पूछ रहा था कि आखिर तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य कितना होगा। तो तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, तो देखिए सौ में क्या करना होगा, तो तीन से गुणा करना होगा। तो यहाँ पर तीन गुणे सौ ग्राम कर देना है। इतना करने के बाद आपको बराबर का चिन्ह दे देना है। बराबर का चिन्ह देने से पहले आपको यह देखना है कि जब तीन से सौ ग्राम में गुणा किए हैं इधर, तो इधर भी क्या करना होगा, तीन से सात में गुणा करना होगा। ठीक है, अब देखिए जब तीन से सौ ग्राम में गुणा कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, तो तीन सौ ग्राम हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करना है आपको तीन से सात में गुणा करना है। तो तीन सात क्या हो जाएगा, तो इक्कीस हो जाएगा। तो ये इक्कीस रुपया तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य कितना है, तो इक्कीस रुपया है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर आपको प्रश्न में पूछ रहा था कि दो के जी तीन सौ ग्राम चावल का आखिर मूल्य टोटल कितना होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ से हमको मालूम हो चुका है कि तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य इक्कीस रुपया है और यहाँ पर क्या है, तो दो के जी चावल का मूल्य एक सौ चालीस रुपया है। तो इसको हम क्या करेंगे, तो जोड़ेंगे। ठीक है, तो देखिए दो के जी चावल का मूल्य कितना था, तो दो के जी चावल का मूल्य एक सौ चालीस रुपया था। ठीक है, और तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य कितना था, तो इक्कीस रुपया था। तो यहाँ पर आपको तीन सौ ग्राम लिखना है और तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य कितना था, तो इक्कीस रुपया था। तो हम क्या करेंगे, एक सौ चालीस और इक्कीस रुपया जोड़ लेंगे। तो एक सौ चालीस और इक्कीस रुपया हम जोड़ेंगे तो कितना होगा, तो एक होगा यहाँ पर, यहाँ पर छः होगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो एक उतर जाएगा। तो दो के जी तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य टोटल एक सौ इकसठ रुपया निकल कर आ जाएगा। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।